बिहार में कोरोना का विस्फोट शुरू हो चुका है। राज्य में गुरुवार को एक दिन में कोरोना के एक से एक नए संक्रमितों का पता चला है। बता दें कि पटना ज़िले से अधिकतम इकतीस नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जो पिछले 24 घंटों में दर्ज किए गए नए मामलों में से लगभग आधे हैं। आपको बता दें कि यहाँ तक वायरस जो पहले पाँच से कम जिलों तक में ही सीमित था, अब राज्य के एक तिहाई से अधिक जिलों में फैल गया है। गुरुवार को 14 जिलों में टेस्ट के बाद कोरोना के नए संक्रमित पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के सचिव संजय कुमार सिंह की ओर से साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में संतावन हजार से अधिक सैंपल की जांच की जा चुकी है, जिसके बाद इकसठ लोग corona virus से पॉजिटिव मिले हैं। पटना के इकतीस नए पॉजिटिव के अलावा भागलपुर में चार नए संक्रमित मिले हैं। इसके बाद लगभग दरभंगा में चार पॉजिटिव, सहरसा में चार, खगड़िया में चार, बांका में तीन, गया में दो, गोपालगंज में दो, जमुई में दो, पूर्वी चंपारण में एक, पूर्णिया में एक, शिवहर में एक, मधेपुरा में एक और मधुबनी में एक नए मामले सामने आए हैं। तो वहीं नए मामलों के साथ राज्य में अब corona virus की पॉजिटिविटी रेट बढ़ गई है। आपको बता दें कि गुरुवार को जीरो दशमलव एक सौ सात प्रतिशत था। एक हफ्ते पहले 6 अप्रैल को पॉजिटिविटी रेट सिर्फ जीरो प्रतिशत चालीस था। जिलेवार ब्रेकअप से पता चलता है कि पटना में सबसे अधिक सकारात्मक दर जीरो दशमलव इकसठ प्रतिशत थी। इसके बाद दरभंगा में जीरो दशमलव उनतीस प्रतिशत था, तो सहरसा में जीरो दशमलव चौबीस प्रतिशत रहा है। तो वहीं गोपालगंज में जीरो दशमलव बीस प्रतिशत और भागलपुर में जीरो दशमलव उन्नीस प्रतिशत का स्थान था। तो वहीं आपको बता दें कि गुरुवार को देश में कोरोना के कुल दस हजार एक सौ बासठ नए मामले सामने आए हैं। इसमें सबसे ज़्यादा केरल से हैं। केरल में 3420 केस का पता चला है। इसके बाद दिल्ली में ग्यारह सौ उनचालीस केस मिले हैं, तो महाराष्ट्र में 115 केस मिले हैं, तो हरियाणा में 642 और उत्तर प्रदेश में 442 मिले हैं। इस बीच बिहार देश भर में 19वें स्थान पर है। पर पटना के इकतीस नए पॉजिटिव के अलावा भागलपुर में चार नए संक्रमित पाए गए हैं। इसके बाद दरभंगा में चार कोरोना पॉजिटिव पेशेंट मिले हैं, तो सहरसा में चार मिले हैं, खगड़िया में भी चार मिले हैं और बांका में तीन, गया में दो, गोपालगंज में दो, जमुई में दो, पूर्वी चंपारण में एक, पूर्णिया में एक, शिवहर में एक, मधेपुरा में एक और मधुबनी में एक नए मामले दर्ज किए गए हैं। तो वहीं नए मामलों के साथ राज्य में अब corona virus की पॉजिटिविटी रेट दिन पर दिन अब बढ़ती हुई जा रही है। आपको बता दें कि कोरोना की रफ्तार एक बार फिर से तेज हो गया है। सबसे ज़्यादा टेंशन पटना में है। बता दें, बिहार सहित पूरे देश में कोरोना के नए नए मामले सामने आ रहे हैं। तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि कोरोना को फॉलो करिए और उसके साथ ही साथ खुद को कोरोना से बचाइए।